Hello friends, very very good evening. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम लोग सॉल्व करेंगे Kala Varg का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, 50 में से अगर आप लोग 18 से 20 प्रश्न सही कर लेते हैं तो आपकी Kala Varg की तैयारी अच्छी है। फ्रेंड्स, अगर आप लोग किसी और स्ट्रीम से हैं, साइंस से हैं, एग्रीकल्चर से हैं, कॉमर्स से हैं, तब भी आप लोग इस क्लास को देख सकते हैं, क्योंकि Kala Varg में जो 50 प्रश्न पूछे जाते हैं सब्जेक्ट एबिलिटी के, इसमें ज़्यादातर आपके जीके से के ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपका जीके वाला पोर्शन सही हो जाएगा। तो चलिए फटाफट क्लास को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सब लोग देख सकते हैं। डेली सुबह 9 बजे आपकी सामान्य ज्ञान की क्लास चलती है, 1:30 बजे हिंदी की क्लास चलती है। अगर आप लोग सामान्य ज्ञान हिंदी वाली क्लास नहीं देखे हैं आज वाली क्लास, तो जाके ज़रूर देखिएगा। और शाम 6:30 बजे सब्जेक्ट एबिलिटी एंड रीजनिंग की क्लासेस चलती हैं। एक दिन आपकी रीजनिंग की क्लास चलती है, एक दिन आपकी सब्जेक्ट एबिलिटी की क्लास चलती है। तो चलिए फटाफट क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ गया है, यहाँ पे देख सकते हैं, और पूरी क्लास आप लोग ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। सबसे पहला प्रश्न है, कौन सा वाद यह मानता है कि विश्व यह विश्व के मस्तिष्क में स्थित है, अतः विचारों के बदलने से दुनिया बदल सकती है। प्रश्न को एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, कौन सा वाद यह मानता है कि यह विश्व मनुष्य के मस्तिष्क में स्थित है, अतः विचारों के बदलने से दुनिया बदल सकती है। तो वो वाद कौन सा है ये आपको बताना है। तो वो वाद है आपका आदर्शवाद है। 51 का यानी कि पहला का डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है। जब दो भिन्न संस्कृतियां एक दूसरे के संपर्क में आती हैं तो यह कहलाता है क्या? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। जब दो भिन्न संस्कृतियां एक दूसरे के संपर्क में आती हैं तो यह कहलाता है क्या? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। 2023 में बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको बीएड में एडमिशन लेना है तो education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें, बिल्कुल फ्री में तैयारी करने के लिए। Education with Sahil आपकी हमेशा हेल्प करेगा आगे भी। तो जब दो भिन्न संस्कृतियां एक दूसरे के संपर्क में आती हैं तो यह कहलाता है क्या? सांस्कृतिक संपर्क कहलाता है। ठीक है, 52 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, दिल्ली में कौन सा ऐतिहासिक स्मारक भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। दिल्ली में कौन सा ऐतिहासिक स्मारक है जो भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। सभी को भाई गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग। जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं सभी को गुड इवनिंग। वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे सभी लोग, और इस चैनल से जुड़ जाएं। चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तो वो है हुमायूं का मकबरा। ठीक है, चलिए सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से सॉरी निम्नलिखित नीति निदेशक सिद्धांतों में से वह सिद्धांत कौन सा है जिसे गांधीवादी सिद्धांत कहा जा सकता है? और बिल्कुल इसी लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सभी लोग देख सकते हैं। निम्नलिखित नीति निदेशक सिद्धांतों में से वह सिद्धांत कौन सा है जिसे गांधीवादी सिद्धांत कहा जा सकता है?
तो वो है आपका पुरुषों और महिलाओं के लिए समान काम, ठीक है, यही वो सिद्धांत है। 54 का, सॉरी इसमें बी वाला आपका सही होगा, बी वाला, ठीक है, कि स्वशासन के प्रभावी एकलों के रूप में ग्राम पंचायतों का संगठन, ये वाला आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, इसके लिए सॉरी। आगे चलते हैं। भारत में पंचवर्षीय योजनाओं की संकल्पना प्रस्तुत की गई थी किसके द्वारा? Very very most important question है। पंचवर्षीय योजना कई बार मैं पढ़ा चुका हूं पंचवर्षीय योजना के बारे में कि कौन कौन से प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला आप लोग डेली मेरी क्लास देखते होंगे तो आपको पता भी होगा। भारत में पंचवर्षीय योजनाओं की संकल्पना प्रस्तुत की गई थी किसके द्वारा? ये जवाहरलाल नेहरू के द्वारा जो है प्रस्तुत की गई थी इसकी संकल्पना। 55 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के आर्थिक नियोजन का उद्देश्य नहीं है? बताइए सब लोग, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के आर्थिक नियोजन का उद्देश्य नहीं है? 56 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के आर्थिक नियोजन का उद्देश्य नहीं है? जनसंख्या वृद्धि नहीं है, ठीक है, आर्थिक नियोजन के उद्देश्य, ठीक है। 56 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर अभी आपका सिलेबस नहीं कंप्लीट हुआ है, आप सभी को पता है कि 24 अप्रैल को एग्ज़ाम 100% आपका होगा। आपको नहीं समझ में आ रहा है कि हम कहाँ से तैयारी करें, कौन सी बुक से पढ़ें, ठीक है, क्या लें क्या ना लें, तो आप लोगों की स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा है, ये हमारा कंप्लीट सिलेबस नोट्स है। ये 527 पेज की पीडीएफ है। इसमें आपको Hindi, GK, reasoning, subject ability की 5000 से ज़्यादा टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। हज़ारों बच्चे इस क्रैश कोर्स को परचेज कर चुके हैं। हिंदी लैंग्वेज में सारा का सारा मैटर दिया गया है। 10 वर्ष के पुराने हल प्रश्न पत्र भी आपको देखने को मिल जाएंगे। जितनी भी इंपॉर्टेंट बुक्स होती हैं सभी का ये निचोड़ है, निचोड़ नोट्स है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी मैं लिंक दे दिया हूँ, इस पीडीएफ को आप लोग परचेज कर सकते हैं। और इसका जो प्राइस रखा गया है एक सौ उनचास रुपये रखा गया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, फटाफट परचेज करके आप लोग अपनी तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि अभी भी आपके पास तैयारी करने का समय है, ठीक है। 24 अप्रैल को आपका एग्जाम होगा, तो ये क्रैश कोर्स बहुत ही हेल्प करेगा आपकी तैयारी में। सरकारी सीट लेना है तो ये क्रैश कोर्स आप लोग ज़रूर से ज़रूर परचेज करिएगा। हज़ारों बच्चे परचेज कर चुके हैं, तो आपकी बारी है। एक सौ उनचास का मोह मत देखिए और अपनी ज़बरदस्त तैयारी शुरू कर दें इस क्रैश कोर्स से। अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, I think ये क्वेश्चन करवा भी चुका हूं पहले की क्लास में कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में जो है डंपिंग का क्या अर्थ होता है, ये आपको बताना है। बताइए डंपिंग का अर्थ क्या होता है? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में डंपिंग का अर्थ होता है क्या? वास्तविक उत्पादन लागत से कम दाम पर माल का निर्यात, यही डंपिंग का अर्थ होता है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में। 57 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? बताएं सब लोग। निम्नलिखित में से किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है?
58 का जवाब दें सब लोग। निम्नलिखित में से किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? स्ट्राम्बोली को कहा जाता है। कतई जहर वाला प्रश्न है। 58 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है ज्वारन दमुख का निर्माण करती है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी ज्वारन दमुख का निर्माण करती है? इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लिए हैं जो हर वर्ष एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जब भी मेरी क्लास हो हर क्लास को पूरी आपको ज़रूर देखना है। 59 का जवाब दें, निम्नलिखित में से कौन सी नदी ज्वारन दमुख का निर्माण करती है? तो वो नदी है नर्मदा नदी। 59 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है क्या? भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य क्या नहीं है बताइए सब लोग। करेंसी नोट जारी करना बिल्कुल सही बात है। मुद्रा योजना बनाना, भारत के सभी बैंकों का पर जो है नियंत्रण रखना आरबीआई का कार्य है। निर्यातकर्ताओं को ऋण देना, निर्यातकर्ताओं को ऋण देना कार्य नहीं है आरबीआई का। 60 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत में कागज उद्योग का प्रथम सफल कारखाना जो है अठारह सौ उन्यासी में जो है किस स्थान पर लगाया गया था, ये आपको बताना है। भारत में कागज उद्योग का प्रथम सफल कारखाना सन अठारह सौ उन्यासी में निम्न में से किस स्थान पर लगाया गया था? ये लगाया गया था लखनऊ में, ठीक है। 61 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। शिकागो में संपन्न अठारह सौ तिरानवे के विश्व धर्म सम्मेलन में भारत के प्रतिनिधि कौन थे? सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। शिकागो में संपन्न अठारह सौ तिरानवे के विश्व धर्म सम्मेलन में भारत के प्रतिनिधि कौन थे? तो वो थे स्वामी विवेकानंद जी, ठीक है। 62 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नोट जरूर से जरूर आप लोग कर लीजिएगा। किस शासक को जहांगीर ने फर्जंद यानी कि पुत्र की उपाधि से सम्मानित किया? बताइए सब लोग। किस शासक को जहांगीर ने फर्जंद यानी कि पुत्र की उपाधि से सम्मानित किया, किसको बताइए सब लोग। 63 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक भी सकते हैं। और जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं सभी को गुड इवनिंग भाई, सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे। तो बीजापुर के शासक आदिल शाह को जो है सम्मानित किया गया था, ठीक है। 63 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 1947 में देश के विभाजन पर सहमत हो गई, इसका मुख्य कारण क्या था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 1947 में देश के विभाजन पर सहमत हो गई, इसका मुख्य कारण क्या था? इसका मुख्य जो कारण था, कांग्रेस बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक दंगों को टालना चाहती थी, यही इसका मुख्य कारण था, ठीक है। तो जितने भी लोग यहाँ पे सी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, मौलिक अधिकारों को लागू करने अथवा अतिक्रमण करने के मामलों में उच्च न्यायालय निम्नलिखित में से किस प्रकार का आदेश जारी कर सकता है? मौलिक अधिकारों को लागू करने अथवा अतिक्रमण करने के मामलों में उच्च न्यायालय निम्नलिखित में से किस प्रकार का आदेश जारी कर सकता है?
सभी आदेश जारी कर सकता है। जैसे अधिकार प्रक्षा हो गया आपका, परमादेश व प्रतिषेध हो गया आपका, बंदी प्रत्यक्षीकरण व उत्प्रेषण लेख हो गया, तो सभी आदेश जारी किए जा सकते हैं। तो उपरोक्त सभी आपका सही हो जाएगा। पैंसठ के जितने भी लोग यहाँ पे डी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। जितने भी लोग क्लास को देख रहे हो और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाओ, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। वह अर्थव्यवस्था जिसमें सरकारी व निजी दोनों के उपक्रम हो कहलाती है क्या? वह अर्थव्यवस्था जिसमें सरकारी व निजी दोनों के उपक्रम हो कहलाती है क्या? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। वह अर्थव्यवस्था जिसमें सरकारी व निजी दोनों के उपक्रम हो कहलाती है क्या? मिश्रित अर्थव्यवस्था कहलाती है। छाछठ का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न का जवाब दें। निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत ऊर्जा का व्यावसायिक स्रोत नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत ऊर्जा का व्यावसायिक स्रोत नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत जो है ऊर्जा का व्यावसायिक स्रोत नहीं है? बायोगैस आपका जो है ऊर्जा का व्यावसायिक स्रोत नहीं है। तो जितने भी लोग यहाँ पे डी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बीएड से रिलेटेड या कैरियर से रिलेटेड या टीचिंग से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। इंस्टा पे भी आप लोग हमें फॉलो करके डीएम कर सकते हैं। इंस्टा आईडी की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, फॉलो कर सकते हैं। कॉल्स किसी को भी नहीं करना है, ठीक है। चलिए, राष्ट्रपति पद का चुनाव संचालित किया जाता है किसके द्वारा? Very very most important question है। राष्ट्रपति पद का चुनाव संचालित किया जाता है किसके द्वारा? तो इसका जो भी राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में दीजिएगा इसका राइट आंसर। ये आप लोगों के लिए होमवर्क है एक तरह से, ठीक है। चलिए, विकासशील देश वह है जिसमें क्या हो? विकासशील देश वह है जिसमें क्या हो? 69 का राइट आंसर क्या हो, जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। सभी को भाई गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग। पिछली क्लासेस जितनी भी हो गई हैं उन क्लासेस को नहीं देखे हैं, जो क्लासेस छूट गई हैं, नए हैं तो उन क्लासेस को जाके ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। प्लेलिस्ट आपको देखना है, प्लेलिस्ट में आपको सीरियल बाइट हर सब्जेक्ट की क्लास मिल जाएगी, जैसे Hindi, GK, reasoning, subject ability, current affair की क्लासेस आपको देखने को मिल जाएगी। करंट अफेयर जितना मैं करा दूंगा उससे बाहर नहीं आएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। लास्ट में मैराथन लूँगा, मैराथन ज़बरदस्त क्लास होगी, तो एक विश्वास के साथ जुड़े रहें इस चैनल से, आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। विकासशील देश वह है जिसमें वर्तमान मूल्यों पर बढ़ता हुआ जीएनपी हो, ठीक है, क्या हो? जीएनपी हो। 69 का भाई बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत में किसके चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? किसके चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? 70 का जवाब दें। भारत में किसके चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? राष्ट्रपति के चुनाव में देखिए आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है। 70 का जितने भी लोग यहाँ पे डी जवाब दिए हैं उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। शेर शाह का मकबरा कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा, इस बार भी एग्जाम में पूछ लिया जाए तो गलत नहीं होना चाहिए। शेर शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो ध्यान रखना शेर शाह का मकबरा है सासाराम में, ध्यान रखना, ठीक है। सासाराम कहाँ पे है कमेंट बॉक्स में छाप देंगे, किस स्टेट में है सासाराम। चलिए, किस हड़प्पा स्थल से चावल उगाने का साक्ष्य जो है सूचित हुआ था?
कतई जहर वाला प्रश्न है। मोहनजोदड़ो से तो आपका जो है बाथरूम, जिसे वृहद स्नानागार के नाम से जानते हैं, वृहद स्नानागार का साक्ष्य जो है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था। और देखिए जो चावल उगाने का साक्ष्य जो सूचित हुआ था ये रंगपुर से हुआ था, ठीक है। बहत्तर का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पूछे प्रथम तो डब्ल्यू सी बनर्जी थे, और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक पूछे तो ए you home थे। अगर पूछे एग्जाम में कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी थे, बदरुद्दीन तैयब जी थे। और प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूल थे। तो चार क्वेश्चन इसमें तैयार हो गया आपका। आप लोगों से अब प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन सुनिए, अठारह सौ पचासी, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ नब्बे या जो भी आप लोग इसमें से एक भी और बना लीजिए। चलिए, कथकली किस प्रदेश की नृत्य नाटिका है? सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट लिख लीजिएगा, डबल स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। कथकली कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, कोई भी वनडे एग्जाम हो या एंट्रेंस एग्जाम हो, हर एग्जाम में ये जीके का प्रश्न रिपीट होता है, ठीक है। नब्बे परसेंट चांस रहता है इस प्रश्न का आने का। तो कथकली केरल का जो है भाई नृत्य नाटिका है। चौहत्तर का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच स्थित है? कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच है? पचहत्तर का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग भाई। कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच है? तो इसका जो मैटर है भाई कर्नाटक व तमिलनाडु के बीच में है, ठीक है। दोनों राज्य का नाम याद रखना है, कर्नाटक तमिलनाडु, ठीक है। चलिए, भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली किस सन में स्थानांतरित हुई थी? भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली किस सन में स्थानांतरित हुई थी? 1911 में स्थानांतरित हुई थी। 76 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ? आज मॉर्निंग वाली क्लास देखे होंगे तो ये प्रश्न आपको आ गया होगा। वैसे तो ये बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है, अगर आप लोग किसी भी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं या पहले से कोई एग्जाम दे दिए हैं, जीके पढ़ी है आप, आपने, तो ये क्वेश्चन तो मतलब रटा होगा। तो पानीपत का जो तीसरा युद्ध हुआ था सत्रह सौ इकसठ में हुआ था और पंद्रह सौ छब्बीस में भाई प्रथम युद्ध हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, और पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था अकबर और हेमू के बीच में, अब्दश, अब, अहमद शाह अब्दालियों और मराठों के बीच में तृतीय युद्ध हुआ था, ध्यान रखना। किसी राज्य विधानमंडल में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? न्यूनतम साठ हो सकते हैं और अधिकतम पाँच सौ हो सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो अठहत्तर का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत में नागरिकता किस सिद्धांत पर आधारित होती है? कतई जहर वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। भारत में नागरिकता किस सिद्धांत पर आधारित होती है? उन्यासी का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। भारत में नागरिकता किस सिद्धांत पर आधारित होती है? ये जो है जन्म स्थान तथा रक्त के सिद्धांत पर आधारित होती है भारत में नागरिकता, ठीक है। उन्यासी का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भले ये एग्जाम में ना आए बट जानकारी आपको होनी चाहिए।
भारत के विदेशी विनिमय संचय का प्रतिरक्षक है कौन? भारत के विदेशी विनिमय संचय का प्रतिरक्षक है कौन? अस्सी का जवाब दें सब लोग। विदेश मंत्रालय, वित्त मंत्रालय, भारतीय स्टेट बैंक या भारतीय रिजर्व बैंक। आप लोगों से प्रश्न है, भारतीय स्टेट बैंक के इस समय अध्यक्ष कौन है, ये कमेंट बॉक्स में छाप देंगे सब लोग। भारत के विदेशी विनिमय संचय का प्रतिरक्षक है आरबीआई, भारतीय reserve bank, reserve bank of India. Eighty का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत में निम्नलिखित उद्योगों में से किस उद्योग में सार्वजनिक क्षेत्र में सबसे अधिक पूंजी निवेश हुआ है? वो कौन सा उद्योग उद्योग है बताइए सब लोग। 81 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। उर्वरक उद्योग या दवा व रसायन उद्योग या लौह इस्पात उद्योग या रंग रोगन उद्योग। 81 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। भारत में निम्नलिखित उद्योगों में से किस उद्योग में सार्वजनिक क्षेत्र में सबसे अधिक पूंजी निवेश हुआ है? तो वो उद्योग है लौह इस्पात उद्योग। 81 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विश्व के शीत मरुस्थलों को अन्य किस नाम से जाना जाता है? सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, विश्व के शीत मरुस्थलों को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसे टुंड्रा, टुंड्रा प्रदेश सुने होंगे, टुंड्रा के नाम से जाना जाता है। 82 का जितने भी लोग यहाँ पे बी जवाब दिए हैं उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पे एक तरफ बांध है, एक तरफ राज्य है, तो कौन सा बांध भाई किस राज्य में है ये आपको मिलान करना है। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक भी सकते हैं, बट सभी लोग हर प्रश्न का जवाब ज़रूर से ज़रूर देंगे। तो भाई वीडियो को जितने भी लोग लाइक नहीं किए प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और शेयर भी कर दो। जाते जाते शेयर करो फटाफट, वीडियो को लाइक कर दो सभी लोग। चलिए बताइए, देखिए यहाँ पे तुंगभद्रा ये जो है आपका कर्नाटक में है, इडुक्की सभी को पता है केरल में है, नागार्जुन सागर आपका आंध्र प्रदेश में है, लोअर भवानी आपका तमिलनाडु में है। ठीक है, तो तिरासी का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, तिरासी का सी वाला। इनको नोट कर लीजिएगा कौन सा बांध किस राज्य में है। ठीक है, नागार्जुन सागर बांध ये जो जो है नागार्जुन सागर बांध जो है ये कृष्णा नदी पर है, ये एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। जैसे हीराकुंड बांध भारत का सबसे लंबा बांध है, महानदी पर है। टेहरी बांध आपका भागीरथी नदी पर है, उत्तराखंड में है। ठीक है, ये टेहरी आपका सबसे ऊंचा बांध है, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। द वेल्थ ऑफ नेशन की रचना किसने की? सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। द वेल्थ ऑफ नेशन की रचना किसने की? एडम स्मिथ ने की थी। ठीक है, स्टार लगा लीजिएगा। चलिए, सप्तांक सिद्धांत का प्रतिपादक कौन था? सप्तांक सिद्धांत का प्रतिपादक कौन था भाई? अरस्तु, रूसो, सावरकर या कौटिल्य? पचासी का जवाब देने का प्रयास करेंगे। सप्तांक सिद्धांत का प्रतिपादक कौन था? कौटिल्य थे। डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अधिकतम संख्या का अधिकतम सुख विचार है किसका? अधिकतम संख्या का अधिकतम सुख विचार है किसका? तो ये है बेंथम का विचार है, अधिकतम संख्या का अधिकतम सुख। ठीक है, 86 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, कौन से समूह का संबंध किससे है ये आपको मिलान करना है। सत्तासी का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक सकते हैं।
बताएं सभी लोग सत्तासी का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे स्वैच्छिक एवं अनैच्छिक समूह का संबंध आपका डी सैंडरसन से हो जाएगा और यहाँ पे जनांकिक एवं एकत्रित समूह का संबंध आपका एफ एच गिडिंग से हो जाएगा। प्राथमिक एवं गौण समूह का संबंध हो जाएगा सी एच कुले से। अंतर समूह एवं बहिर्समूह का संबंध डब्ल्यू जी जो है समनर से हो जाएगा। तो सत्तासी का जो है आपका इसमें बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा प्रश्न था, आगे चलते हैं। प्राथमिक समुदाय की अवधारणा दी गई थी किसके द्वारा? प्राथमिक समुदाय की अवधारणा दी गई थी किसके द्वारा? कूले के द्वारा, ठीक है। अठासी का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एक निश्चित समाज का उदाहरण है, एक निश्चित समाज का उदाहरण है कौन सा, बताइए सब लोग। गुड इवनिंग भाई सभी को, गुड इवनिंग। वीडियो को लाइक कर दो सभी लोग। चलिए, एक निश्चित समाज का उदाहरण है तमिल समाज, एक निश्चित समाज का उदाहरण है, ठीक है। संदर्भ समूह है इसमें कौन सा? नब्बे का जवाब देंगे। संदर्भ समूह है तो इसमें समुद्री इंजीनियर, कॉलेज जाने वाले छात्र, न्यूक्लियर वैज्ञानिक, ये सभी संदर्भ समूह है आपके। डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभिप्रेरण के मूल्य प्रवृत्ति सिद्धांत के साथ एक समस्या यह है कि मूल प्रवृत्ति के अस्तित्व का अनुमान लगाया लगाया जाता है किससे? बताइए किससे लगाया जाता है अनुमान? तो उस व्यवहार से जिसकी व्याख्या उससे होती है, यही अनुमान लगाया जा सकता है, ठीक है। चलिए, मानव विकास में क्रांतिक अवधि प्रकल्पना के लिए सबसे मजबूत सबूत निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है? मानव विकास में क्रांतिक अवधि प्रकल्पना के लिए सबसे मजबूत सबूत निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है? तो यह पाया जाता है भाषा अधिग्रहण में। 92 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वह स्मृति जिसमें संसार के बारे में प्रत्येक व्यक्ति का सामान्य अमूर्त ज्ञान का कुल योग सम्मिलित होता है कहा जाता है। अर्थगत स्मृति, दीर्घकालिक स्मृति या लघुकालिक स्मृति या प्रासंगिक स्मृति। 93 का जो भी राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में छाप देंगे सभी लोग। वह स्मृति जिसमें संसार के बारे में प्रत्येक व्यक्ति का सामान्य अमूर्त ज्ञान का कुल योग सम्मिलित होता है कहा जाता है क्या? अर्थग्रत स्मृति कहलाता है, ठीक है। 93 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। व्यक्ति को समझने एवं उसका अध्ययन करने में अपने आत्मनिष्ठ अनुभवों को महत्व देना आधारभूत सिद्धांत है किसका? परिघटनात्मक उपागम का जो है सिद्धांत है ये, ठीक है। 94 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस एक जोड़े गंध को मूल गंध नहीं माना जा सकता है? निम्नलिखित में से किस एक जोड़े गंध को मूल गंध नहीं माना जा सकता है? पसीना व तेल की गंध को नहीं माना जा सकता है, ठीक है, मूल गंध। चलिए भाई आगे चलते हैं, चार से पांच प्रश्न और बचे हैं आपके। शरीर के आंतरिक वातावरण में उचित समायोजन बनाए रखने के लिए कार्य की जवाबदेही किस पर होती है? शरीर के आंतरिक वातावरण में उचित समायोजन बनाए रखने के कार्य की जवाबदेही किस पर होती है? तो ध्यान रखना ये होती है ग्रंथियों पर। जवाबदेही किस पर होती है? ग्रंथियों पर होती है, ठीक है। सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है इसमें? बताइए कौन सा सुमेलित नहीं है?
इसमें सभी सुमेलित हैं आपके, केवल ये वाले को छोड़कर, ठीक है। स्पिनोजा एंड ईश्वर राष्ट्र का संबंध इसमें नहीं है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन ईश्वर के अस्तित्व के लिए प्रागनुभाविक युक्ति है? तो वो है सत्तामूलक युक्ति, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। संत ऑगस्टाइन के अनुसार ईश्वर ने सभी वस्तुएं क्या उत्पन्न की हैं? किससे उत्पन्न की हैं? शून्य से उत्पन्न की हैं, ठीक है। अच्छा प्रश्न था। हीनयान किस धर्म से संबंधित है? कतई जहर वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। हीनयान का जो संबंध है बौद्ध धर्म से है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये थे आपके कला वर्ग के टॉप 50 क्वेश्चंस। इन 50 क्वेश्चंस में से जितने भी क्वेश्चंस आपके करेक्ट हुए हैं कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर जरूर देगा। और ऐसी ही डेली क्लासेस देखने के लिए education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें। जितना भी जितना भी syllabus है पूरा syllabus मैं कंप्लीट कराऊंगा इसी चैनल पे बिल्कुल फ्री में, ठीक है। तो एक छोटा सा फीडबैक जरूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you so much. इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। जो क्लासेस होती हैं उनमें जो महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं रिवीजन के तौर पे वहाँ पे मैं पोस्ट किया करता हूँ, तो वहाँ पे भी ज्वाइन हो जाएँ। Thank you so much.